सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा छः के सामाजिक विज्ञान में भूगोल के अध्याय एक की। भूगोल का अध्याय एक, जिसका शीर्षक है सौर मंडल में पृथ्वी। दोस्तों, हमने इस अध्याय पर एक वीडियो सरल भाषा में और विस्तृत तौर पर बना दिया है। अगर आपने वह वीडियो अभी नहीं देखा है तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर एक बार हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देखिए। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस अध्याय के प्रश्न और उत्तर की, यानी अभ्यास पर चर्चा होगी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न क्रमांक एक की। क्या है प्रश्न क्रमांक एक? प्रश्न क्रमांक एक में हमें यह, हमसे यह पूछा गया है कि ग्रह और तारे में क्या अंतर है, है ना। आपको याद होगा कि हमने इस विषय पर विस्तृत तौर पर इस अध्याय के पैराग्राफ में जाना था। पहले ही प्रश्न पर जो दिया हुआ था हमें हमें यह बताया गया था कि ग्रह और तारे मुख्य रूप से क्या होते हैं, है ना। दोस्तों, सूर्य, चंद्रमा और वो सभी वस्तुएं जो रात के समय हमें आसमान में चमकती हुई दिखाई देती हैं, इन सबको तो हम सामान्य तौर पर क्या कहते हैं, खगोलीय पिंड कहते हैं, है ना। अब इसमें से हम जानते हैं कि कुछ खगोलीय पिंड जो हैं वो बड़े आकार वाले हैं और गर्म हैं, है ना। ये गैसों से बने होते हैं, इनके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश होता है, जिसे वे बहुत बड़ी मात्रा में क्या करते हैं, उत्सर्जित करते हैं, है ना, यानी ऊर्जा को भी और प्रकाश को भी, ऊष्मा को भी। दोस्तों, ये जो खगोलीय पिंड होते हैं जिनकी अभी हम बात कर रहे हैं, इन्हें कहा जाता है तारा। ठीक है, हमें हमें ये बात पता है कि जो सूर्य है वो भी क्या है, एक तारा है, है ना। दोस्तों, रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे हमें सूर्य के समान ही हैं, ये बात पता है, लेकिन वो हमसे कैसे हैं, बहुत दूर हैं, और इसी वजह से हम लोग उनकी जो ऊष्मा है या उनका जो प्रकाश है उसको महसूस नहीं कर पाते। ये अलग बात है कि कुछ को हम देख लेते हैं, वो अत्यंत छोटे हमें दिखाई पड़ते हैं, है ना। और इसके बाद में दोस्तों हम जो हैं तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों के बारे में भी इस अध्याय में पढ़ चुके हैं। इन्हें हम नक्षत्र मंडल कहते हैं। अरसा मेजा, बिग बियर, ये इसी प्रकार का एक नक्शा नक्षत्र मंडल है, है ना। बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल जो है वो सप्तऋषि है, जिसे सात तारों का समूह भी कहा जाता है, है ना। खैर ठीक है, तो ये तो तारों की बात हो गई। ग्रह क्या होते हैं, जो स्वयं का जिनका प्रकाश नहीं होता है ना, तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, वह क्या कहलाते हैं? ग्रह कहलाते हैं, है ना। कुछ खगोलीय पिंड में अपना प्रकाश और ऊष्मा नहीं होती, तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। अंग्रेजी में इन्हें प्लेनेट कहते हैं। ये ग्रीक भाषा का जो शब्द है प्लेनेटाई, उससे बना है। इसका अर्थ क्या होता है? परिभ्रमक, यानी अपना संपूर्ण मतलब चारों ओर घूमने वाला। ठीक है, पृथ्वी जिस पर हम रहते हैं वह भी एक ग्रह है, है ना। ठीक है, तो दोस्तों इस उत्तर को हम सटीक तौर पर किस तरह से लिख सकते हैं? इसे हम ऐसे लिख सकते हैं कि कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैसों के बने होते हैं। इनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है, जिससे वे बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है। वहीं कुछ खगोलीय पिंडों में अपना प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती है, वे तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। ऐसे पिंड ग्रह कहलाते हैं। पृथ्वी भी एक ग्रह है। चूंकि उत्तर हमें संक्षेप में देना है तो इतना उत्तर इस प्रश्न के लिए पर्याप्त और सटीक है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको प्रश्न क्रमांक एक समझ में आ गया होगा। ठीक है ना। अब हमसे यह पूछा जा रहा है कि सौर मंडल से आप क्या समझते हैं। ठीक है, तो दोस्तों सौर मंडल जो है उसके बारे में हमने अध्याय में पढ़ा था, क्या आपको याद है? हमने देखा था कि सूर्य, आठ ग्रह और उपग्रह, इसके साथ ही कुछ अन्य खगोलीय पिंड जो हैं जैसे कि क्षुद्र ग्रह ग्रह हो गए, उल्का पिंड हो गए, ये मिलकर के निर्माण करते हैं किसका? सौर मंडल का, है ना। उसे हम सौर परिवार का नाम भी देते हैं, जिसका मुखिया कौन है दोस्तों? जिसका मुखिया है सूर्य, है ना। सूर्य की अगर बात करें तो सूर्य सौर मंडल के केंद्र में स्थित है और बहुत बड़ा है, है ना। अत्यधिक गर्म गैसों से जो बना है, इसका खिंचाव बल इससे सौर मंडल को बांधे भी रखता है, है ना। सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश और ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है दोस्तों, लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते हैं, है ना, क्योंकि सबसे नज़दीक का तारा होने के बावजूद यह हमसे बहुत दूर है। सूर्य पृथ्वी से लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है, है ना। फिर सौरमंडल में ग्रह भी आते हैं। हमारे सौरमंडल में दोस्तों आठ ग्रह हैं, है ना। सूर्य से दूरी के अनुसार अगर हम बात करें उनके क्रम की तो वो हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून, है ना। इसको याद करने का एक तरीका भी हमें दिया गया था। वो तरीका क्या था? My very efficient mother just served us nuts, यानी अंग्रेजी भाषा में अगर हम इनको उच्चारण करें तो इस वाक्य के पहले अक्षर द्वारा हम जो है पता, ये किताब में दिया हुआ है, मैं आपको खाली याद दिला रहा था, है ना।
सौरमंडल के सभी आठ ग्रह जो हैं वो एक निश्चित पथ पर क्या करते हैं, सूर्य का चक्कर लगाते हैं और ये रास्ते जो हैं दीर्घ वृत्ताकार में फैले हुए हैं। ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं कक्षा। इसमें हमें ये जानकारी भी दी गई थी कि जो बुध है ना वो सूर्य के सबसे नज़दीक है। अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे केवल अट्ठासी दिन लगते हैं। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार और आकृति लगभग पृथ्वी के ही समान है, है ना। फिर हमने इसमें अलग-अलग अनगिनत जानकारियों को पढ़ा था अध्याय में, ठीक है। तो फिलहाल सटीक उत्तर को किस प्रकार से दिया जा सकता है? सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह एवं उल्का पिंड मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया सूर्य है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और हमें अब क्या करना है, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों के नाम लिखने हैं, यानी हमें दूरी भी लिखनी है, है ना। अक्सर जब हमें आंकड़े याद करने होते हैं तब क्या होता है, तब यह होता है कि हमारे लिए थोड़ी सी कठिनाई उत्पन्न हो जाती है। इतने सारे आंकड़े हैं, किस तरह से याद करें। मैं आपको एक सरल तरीका बताता हूँ। जब भी आंकड़े याद करने हो तो चित्र का सहारा लेना चाहिए, ठीक है ना। आपको पता होगा कि आपकी जो किताब है NCERT की, उसमें प्रश्न क्रमांक, पृष्ठ क्रमांक पेज नंबर थ्री पे चित्र दिया हुआ है, है ना। उसको आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तब यह उत्तर याद करना, स्मरण में रख पाना इस उत्तर को अत्यंत सरल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इस उत्तर को देख लेते हैं। सूर्य से विभिन्न ग्रहों की दूरी, ग्रह, और ये है सूर्य से दूरी। सबसे पहले बात करते हैं बुध की। ये सूर्य से कितना दूर है? तीन दशमलव छह करोड़ मील। फिर बात करते हैं शुक्र की, ये कितना दूर है सूर्य से? छह दशमलव सात दो करोड़ मील। फिर पृथ्वी की बारी आती है, पृथ्वी कितनी दूरी पर है? नौ दशमलव तीन करोड़ मील। फिर मंगल की बारी आती है, मंगल कितना दूर है? चौदह दशमलव एक छः करोड़ मील। बृहस्पति कितना दूर है? अड़तालीस दशमलव तीन आठ करोड़ मील। शनि की दूरी कितनी है सूर्य से? अट्ठासी दशमलव छः सात करोड़ मील। शनि की, शनि की दूरी फिर हमें दो बार यहाँ पर शायद मिसप्रिंट हो गया है ये, है ना, ठीक है। फिर अगर अरुण की बात करें तो इसकी दूरी है एक सौ अठहत्तर दशमलव चार करोड़ मील और नेपच्यून की दूरी है two seventy nine point four four crore मील, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक चार की।
प्रश्न क्रमांक चार में हमसे पूछा गया है कि पृथ्वी को पृथ्वी को अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है? ठीक है, तो दोस्तों पृथ्वी के बारे में पहले तो मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूं कि सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी जो है वो तीसरा ग्रह है। आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी सी चपटी है और यही कारण है कि इसके आकार को कहा जाता है भूआभ, जिसे अंग्रेजी में जियोइड कहा जाता है। भूआभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार। ठीक है, जीवन के लिए दोस्तों अनुकूल परिस्थितियां संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। पृथ्वी ना तो अधिक गर्म है और ना ही अधिक ठंडी। यहाँ पानी और वायु उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौर मंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है। दोस्तों अंतरिक्ष में देखने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई पड़ती है। क्यों? क्योंकि इसके दो तिहाई सतह पर जो है वो पानी से ढकी हुई है, इसलिए इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। ये तो थोड़ी बहुत जानकारी हो गई। अब एक सटीक उत्तर किस तरह से लिख सकते हैं इसे समझ लीजिए। तो प्रश्न क्रमांक चार का उत्तर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। पृथ्वी ना तो अधिक गर्म है और ना ही अधिक ठंडी। यहाँ पानी एवं वायु उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको प्रश्न क्रमांक चार बड़ी सरलता के साथ समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच की। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच? हम हमेशा चंद्रमा के एक ही भाग को क्यों देखते हैं? ठीक है दोस्तों, अगर चंद्रमा की हम बात करें तो हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है, वो है चंद्रमा। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है। और दोस्तों यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक है, यानी करीब है, है ना। अब आपको मैं बता दूं कि उपग्रह क्या होता है। उपग्रह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार से ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। जब हम उपग्रह को पढ़ते हैं तो मानव निर्मित उपग्रह की बात भी आ जाती है। एक कृत्रिम पिंड यानी जो मानव द्वारा निर्मित है, यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने और पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। हमने इसके बारे में भी पढ़ा था और जाना था कि इसे रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है और पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रहों के नाम हमने देखे थे, जैसे इनसेट, आईआरएस, एड्यूसेट आदि। ठीक है ना। तो दोस्तों चंद्रमा के बारे में हम बात कर रहे थे, है ना। लगभग हमसे जो है तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर यह दूर है। अब हम पृथ्वी से सूर्य और चंद्रमा की दूरियों की तुलना चाहे तो यहाँ पर इस स्तर पर कर सकते हैं, है ना। तो चंद्रमा के एक ही भाग को हम हमेशा क्यों देख पाते हैं, इस प्रश्न का उत्तर हम यहाँ पर देने वाले थे, है ना। दोस्तों, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूरा करता है, है ना, और लगभग इतने ही समय में यह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा करता है और इसी के परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप इस उत्तर को पूरी तरह से समझ गए होंगे, है ना। चंद्रमा का जो हिस्सा जिस समय हमारे सामने होता है वो लगभग पूरे समय उसके चक्कर के दौरान हमारे सामने होता है, क्योंकि साथ ही साथ चक्कर पूरा होता है। आप उत्तर को समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कि ब्रह्मांड क्या है। ठीक है, हमसे ये प्रश्न पूछ लिया गया है कि ब्रह्मांड क्या है। दोस्तों, आपको याद होगा हमने उल्का पिंड के बारे में पढ़ा था, है ना। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे-छोटे टुकड़ों को क्या कहा जाता था? उल्का पिंड कहा जाता है, है ना। कभी-कभी क्या होता है, ये उल्का पिंड पृथ्वी के बहुत नज़दीक नज़दीक आ जाते हैं, यानी करीब आ जाते हैं, और उनकी जो प्रवृत्ति है वो पृथ्वी पर लगभग गिरने की ही होती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होता है और इसी वजह से ये गर्म होकर जल जाते हैं। फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी-कभी कोई उल्का पूरी तरह जले बिना पृथ्वी पर गिरती है, जिससे धरातल पर बन जाते हैं गड्ढे। ठीक है ना। आ, हमें बताया गया था कि तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली चौड़ी सफ़ेद पट्टी की तरह एक चमकदार रास्ता भी दिखाई देता है। ये लाखों तारों का समूह कहलाता है आकाश गंगा। इस पट्टी को क्या कहते हैं? आकाश गंगा, जिसे अंग्रेजी में मिल्की वे भी कहते हैं। अब आप बोलेंगे सर पूछा ब्रह्मांड के बारे में है, आप तमाम चीज़ें बता रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है, है ना। उल्का पिंड क्या होता है ये जान लिया, आकाश गंगा क्या होती है ये जान लिया। अब देखिए कितनी सरलता से आप जान जाएंगे ब्रह्मांड के विषय में। दोस्तों, हमारा सौरमंडल इस आकाश गंगा का एक भाग है जिसमें हम रहते हैं। प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी। इस प्रकार इसका नाम क्या पड़ गया? आकाश गंगा। अब आकाश गंगा करोड़ों तारों, बादलों, गैसों की एक प्रणाली है और इस प्रकार की लाखों आकाश गंगाएं मिलकर ही बनाती है, निर्माण करती है ब्रह्मांड का। ये तो हुई समझाने की बात, है ना। विशा ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना तो अत्यधिक कठिन है, है ना। तो अब इसके उत्तर को सटीक ढंग से किस तरह से लिखा जा सकता है इसे समझिए। आकाशगंगा करोड़ों तारों, बादलों तथा गैसों की एक प्रणाली है। इस प्रकार की लाखों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती है। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है। इसके आकार के संबंध में हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी हम जानते हैं कि हम सभी इसी ब्रह्मांड का एक हिस्सा हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न और उत्तर अभी तक समझ में आ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक सात की। क्या है प्रश्न क्रमांक सात? सही उत्तर चिन्हित कीजिए। ठीक है, सबसे पहले प्रश्न क्रमांक एक की बात करते हैं। क्या है? किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो दोस्तों हम जानते हैं कि इसका सही जवाब है शुक्र, है ना। ठीक है, मैं सीधे उत्तर पर आ जाता हूं। इसका सही जवाब शुक्र है। दूसरा प्रश्न क्या है? सूर्य से तीसरा सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? शुक्र, पृथ्वी या बुध? तो इसका जवाब है पृथ्वी, है ना। फिर तीसरा प्रश्न है, सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार के पथ पर चक्कर लगाते हैं? हम जानते हैं कि ये वृत्तीय पथ नहीं है, आयताकार पथ पथ, पथ नहीं है, यह है दीर्घ वृत्ताकार पथ पथ। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कि ध्रुव तारे से किस दिशा का ज्ञान होता है, दक्षिण, उत्तर या पूर्व? तो इसका सही जवाब है उत्तर। ठीक है, ध्रुव तारे से आपको पता होगा कौन सी दिशा का ज्ञान होता है, उत्तर दिशा का, है ना। हमें इस अध्याय में जानकारी दी गई थी, इस अध्याय की शुरुआत में ही, है ना, हमें बताया गया था कि उत्तर दिशा का ज्ञान इससे होता है। उसकी एक तकनीक भी हमें बताई गई थी। आ, हमें बताया गया था कि रात्रि में आसमान की ओर देखते समय हम यदि तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाई गई विविध आकृतियों को देखें तो वो उसमें हमें ज्ञान हो जाता है, है ना। एक दिशा में देखना पड़ता है, संकेतक तारे वगैरह रहते हैं जिनसे हमें पता चल जाता है कि ध्रुव तारा उत्तर दिशा है। ठीक है, फिर पांचवा प्रश्न है, क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? तो इसका जवाब है मंगल और बृहस्पति, है ना, इनकी कक्षाओं के बीच। ठीक, अब आ जाते हैं दोस्तों प्रश्न क्रमांक आठ पर। क्या है प्रश्न क्रमांक आठ? खाली स्थान हमें भरने हैं, है ना। पहला प्रश्न क्या है? खाली स्थान का एक समूह जो विभिन्न प्रतिरूपों का निर्माण करता है उसे खाली स्थान कहते हैं। तो यहाँ का इसका सही जवाब क्या आ जाएगा? पहले खाली स्थान में आ जाएगा तारे, है ना। तारों का एक समूह जो विभिन्न प्रतिरूपों का निर्माण करता है उसे। फिर दूसरे खाली स्थान में आ जाएगा नक्षत्र मंडल, नक्षत्र मंडल कहते हैं। फिर दूसरा क्या है? तारों की एक बहुत बड़ी प्रणाली को क्या कहा जाता है? तारों की एक बहुत बड़ी प्रणाली को आकाश गंगा कहा जाता है। फिर तीसरा क्या है? खालिस्तान पृथ्वी के सबसे करीब है, कौन है? शुक्र। शुक्र पृथ्वी के सबसे करीब है। फिर चौथा प्रश्न है, सूर्य से तीसरा सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? वो है पृथ्वी। पृथ्वी सूर्य से तीसरा सबसे नजदीक ग्रह है। और पांचवा और अंतिम खाली स्थान है, ग्रहों के पास अपनी खाली स्थान तथा खाली स्थान नहीं होती। क्या नहीं होती? ऊष्मा नहीं होती और प्रकाश नहीं होता, है ना। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न और उत्तर बखूबी समझ में आ गए होंगे, है ना।
और मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर करेंगे, साझा करेंगे अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों और परिजनों के साथ में, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी जल्द ही अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।